जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. तो प्यारे बच्चों, झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची द्वारा आज दिनांक 13 जनवरी 2024 शनिवार की प्रार्थना सभा के क्रम में पढ़े जाने वाले मुख्य समाचार और सामान्य ज्ञान इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। ठीक है बच्चा, यह वीडियो आप सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो भी न्यूज़ होती है उसकी हम 360 डिग्री व्यू देखते हैं। 360 डिग्री व्यू का मतलब यह हुआ कि इससे जुड़े जितने भी समाचार हैं, जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, उन सभी की चर्चा हम इस वीडियो में करते हैं। ठीक है, इसके साथ ही जो भी इसमें सामान्य ज्ञान के प्रश्न होते हैं उसे हम चित्रों के द्वारा बहुत ही शानदार तरीके से समझते हैं। तो यह क्लास आपको प्रतिदिन सुबह पाँच बजे भारत Classes पर मिल जाती है, तो आप लोग इसे ज़रूर देखिए। और आपने अभी तक भारत Classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बच्चा सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए इस वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए और अपने अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। इसके साथ ही देख लेते हैं कि कल की कल की वीडियो में कितने बच्चों ने कमेंट किया था, उनके शुभ नाम और वे कहाँ से जुड़े हुए हैं। इन इन बच्चों को मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब पढ़ते हैं इनके शुभ नाम। तो पहला नाम है संपत्ति घोष, फिर नाम है आरुषि, बेबी गेमिंग, लक्ष्मी महतो, सर्वजीत, गणेश मुंडा, सत्यम सोनी खपरों से हैं, सुमित्रा बनरा, शवाना ओरांव लोहरदगा ज़िले से हैं, शिवम कुमार, मुक्तिसर बेसरा गिरिडीह ज़िले से हैं, इसाक अंसारी धोबरी से हैं और कुजरी कोरा वेस्ट सिंहभूम से हैं। इसके बाद यहाँ पे बच्चे सरायकेला खरसवां से जुड़े हुए हैं, उनका नाम है विवेक, रितिका, पवन, अनीता, मनोज, बबली। आकाश कुमार रांची ज़िले से हैं, सुभाषिस नंदी वेस्ट सिंहभूम, गुरुचरण मुंडा, अनिल साहू गिरिडीह से हैं, राजमिस्त्री, संदीप यादव, सोनी कुमार, सोनू कुमार रवि, अमर मिस्त्री किट्टा, मिथुन कुमार गिरिडीह से हैं, उमाकांत कुमार, गौरव मिस्त्री किट्टा और डी के 2024। ये हैं वे प्यारे बच्चे जो कल की वीडियो में कमेंट किए थे। यदि आप भी कल की वीडियो में अपना नाम देखना चाहते हो तो इस वीडियो में कमेंट्स कीजिए बच्चा और अपना गांव, जिला, शहर का नाम जरूर लिखिए। चलिए अब हम देखते हैं आज के मुख्य समाचार और सामान्य ज्ञान। तो बच्चा यहाँ पे पहला न्यूज अंतर्राष्ट्रीय है, कहता है यहाँ पे संयुक्त राज्य अमीरात में आयोजित Sharjah chambers of commerce and industry steel fab 2024 प्रदर्शनी में भारत महत्वपूर्ण रूप से भागीदार के रूप में हिस्सा ले रहा है। तो बच्चा यहाँ पे बात आ रही है chambers of commerce and industry, तो यह क्या है? तो यह इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित है, ठीक है, आयात और निर्यात से संबंधित है। बात की जाए यहाँ पे संयुक्त राज्य अमीरात, जिसे हम यूएई भी बोलते हैं, इसमें बारे में हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले यूएई में सात अमीरात हैं। उन अमीरात के नाम आप याद रखिएगा, Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm e Quwain, Ras e Khaimah और फुजैरा। ये सात अमीरात यहाँ पे यूएई में हो जाते हैं। आप सभी जानते हो बच्चा कि दुबई जो है वो बहुत ही ज़्यादा पर्यटक शहर है। यहाँ पे कुछ, यहाँ पे बिल्डिंग के आप नाम जानते हो, जैसे कि अबू धाबी हो गया, है ना, 830 मीटर अबू धाबी। उसके बाद फिर यहाँ पे बुर्ज अल अरब हो गया, मिकरेल गार्डन हो गया, दुबई फाउंटेन, दुबई मरीना, ये सभी यहाँ पे प्रमुख पर्यटक स्थल हैं। राजधानी बात की जाए तो इसकी राजधानी अबू धाबी है। मुद्रा बात की जाए तो दिरहम है और सुल्तान इसके जो हैं शेख मोहम्मद बिन जायद ई नहयान अभी यहाँ के शेख हो जाते हैं, यहाँ पे सुल्तान हो जाते हैं। ठीक है, चलिए दूसरा प्रश्न यहाँ पे दूसरा न्यूज़ दे रखा है, रा-, राष्ट्रीय रक्षा अनुसंधान विकास संगठन में ओडिशा के चांदीपुर तट पर नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया। ठीक है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, इनका नाम डीआरडीओ है, यानी defence research and development organisation. Very very important है बच्चा, कई बार ये प्रश्न आता है डीआरडीओ का फुल फॉर्म। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी और इसके जो चेयरमैन हैं डॉक्टर समीर वी कामत हैं। अब यहाँ पे बात की जा रही है डीआरडीओ, तो भारत के रक्षा मंत्री से भी प्रश्न पूछता है, भारत के रक्षा मंत्री कौन है, तो राजनाथ सिंह जी हैं। ओडिशा, ओडिशा के चांदीपुर तट पर यहाँ पे प्रक्षेपण किया गया है, तो उड़ीसा के बारे में जानिए। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। यहाँ पे इनके मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक हैं, राज्यपाल रघुवर दास। रघुवर दास जो कि झारखंड के मुख्यमंत्री थे पहले, वही यहाँ पे राज्यपाल बनाए गए हैं। यहाँ पे उड़ीसा का राजकीय पशु सांबर डियर है, राजकीय पक्षी नीलकंठ है और राजकीय फूल सीता अशोक है। ठीक है बच्चा, आप नोट कीजिए। इसी तरह करते करते हम यहाँ भारत के जितने भी राज्य हैं उन सभी के बारे में एक एक जानकारी हासिल कर लेंगे। तो जिस प्रकार बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, उसी प्रकार आपको सभी चीज़ों को जोड़ जोड़ के अपनी कॉपी में ज़रूर लिखना है। तीसरा यहाँ पे समाचार राज्य स्तरीय है, कहता है चतरा जिले में आयोजित मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना की शुरुआत को लेकर तैयारियाँ पूरी की गई है और राज्य का पहला जिला बना चतरा। अब यहाँ पे बात आ रही है झारखंड के ज़िले चतरा की। आप सभी जानते हो कि झारखंड में यहाँ पे कुल 24 ज़िले हैं। मैंने उन 24 ज़िलों को भी करवा दिया है। यहाँ पे है मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, यह क्या है? तो बच्चा इसका जो उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में वाहन की सुविधा को आसान बनाना है। आप सभी जानते हो झारखंड के कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे वाहन अच्छे से नहीं पहुँच पाता है। तो मुख्यमंत्री ने ग्रामीण में गाँवों तक वाहनों के आवागमन की सुविधा के लिए इस योजना को बनाया है। अब यहाँ पे इसके तहत क्या-क्या होगा? तो पहला तो वाहन चालकों को टैक्स टैक्स में छूट मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे कुछ यहाँ पे लोग हैं या फिर उनके बात कर सकते हो कि लाभार्थी कौन-कौन है। तो यहाँ पे लाभार्थी है विधवा महिलाएँ, सीनियर सिटीजन, राज्य के छात्र जो बेहतर शिक्षा के लिए बाहर पढ़ना चाहते हैं, किसान हो जाते हैं और बेहतर चिकित्सा के लिए जो सुविधा प्राप्त करने के लिए जो लोग जाना चाहते हैं, विकलांग जा विकलांग हो सकते हैं और ये सभी जो हैं इसके लाभार्थी होंगे और इसके तहत इन्हें मुफ्त में वाहन की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसका जो बजट है, बजट याद रखेंगे, बजट इसका चार करोड़ रुपए है, ठीक है। ये सभी आप लिख लीजिए। करते हैं अगला प्रश्न। अगला यहाँ पे न्यूज़ है खेल स्तरीय। इंडोनेशिया में आयोजित एशियाई चैम निशानेबाजी चैंपियनशिप में रिदम सागवान ने महिला वर्ग में कांस्य पदक जीता, ठीक है। रिदम सागवान 25 मीटर स्पोर्ट पिस्टल में जीता है। और यहाँ पे बात आ रही है इंडोनेशिया की, तो इंडोनेशिया के बारे में याद रखना है, राजधानी जकार्ता है, मुद्रा रुपया है। पांचवा है शिक्षा कैरियर यहाँ पे या फिर टेक्नोलॉजी में भारतीय रिजर्व, यहाँ रिजर्व होगा, रिजर्व, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने कहा डिजिटल मुद्रा अपनाने से विदेशों में तेज, कुशल और किफ़ायती भुगतान संभव होगा। आरबीआई की बात की जाए तो इसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। अब आरबीआई से संबंधित आप कुछ चीज़ें याद रखेंगे। जो भारतीय नोट होता है, है ना, उस पे आरबीआई गवर्नर के सिग्नेचर होते हैं। आप सभी दस रुपये बीस रुपये के नोट को देखोगे तो उसके पीछे लिखा लिखा हुआ रहेगा, या तो लिखा रहेगा उर्जित आर पटेल या फिर शक्तिकांत दास। तो ये कौन है? ये आरबीआई के गवर्नर हैं। आरबीआई के कार्य क्या हैं, यानी आरबीआई क्या क्या करता है? तो पहला तो भारत में बैंकों का बैंक है, सभी बैंकों का यह बैंक है। नोट छापने का अधिकार केवल आरबीआई को ही है, ठीक है बच्चा। तो ये थे आज के प्रमुख न्यूज। चलिए अब हम देखते हैं सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी। तो सामान्य ज्ञान में यहाँ पे प्राथमिक स्तर के प्रश्न है कक्षा एक से लेकर पाँच तक के विद्यार्थियों के लिए, ठीक है।
तो पहला यहाँ पे प्रश्न कहता है, एक पैर है काली धोती, जाड़े में हूँ हरदम सोती, गर्मी में छाया देती, वर्षा में हूँ हरदम सोती। बताइएगा क्या होगा इसका सही उत्तर? जल्दी से बताएँगे बच्चा, बिल्कुल सही, छाता होगा। आप सभी जानते हो ये वर्षा में यहाँ पे सर्दी में सोया रहता है और गर्मी और वर्षा में ये क्या होता है, हमारे काम आता है, छतरी। दूसरा प्रश्न दे रखा है, गिद्ध को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? बताएँगे गिद्ध को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? तो वेल्चर बोलते हैं। ये रहा गिद्ध, इसे हम अंग्रेजी में वेल्चर बोलते हैं। तीसरा प्रश्न दे रखा है यहाँ पे, व्याकरण के संदर्भ में किसी भी कार्य को करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो इसे हम कर्ता बोलते हैं। जो काम करता है उसे कर्ता। यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है, जैसे सुनने वाला, सुनने वालों को बोलते हैं श्रोता, ठीक है, सुनने वाला श्रोता, बोलने वाला वक्ता, सुनने वाला श्रोता, बोलने वाला वक्ता, काम करने वाला कर्ता, ये याद रखिएगा। चौथा प्रश्न यहाँ पे है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो यहाँ पे याद रखना है विटामिन सी। खट्टा फल है ना, जितने भी खट्टे फल हैं उसमें विटामिन सी पाया जाता है, है ना। ये रहा आंवला, और कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन सी पाया जाता है। अब यहाँ पे आपको याद रखना है कि विटामिन सी की कमी से कौन-कौन सा रोग होता है। तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ये भी चीज़ आपको याद रखनी है। स्कर्वी रोग होता है जिसमें जो मसूड़े हैं उससे जुड़ी समस्याएँ होती है। पांचवा प्रश्न है, एक नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? आप सभी जानते हो कि एक वयस्क मनुष्य में 206 हड्डी होता है, लेकिन बच्चे में हड्डियों की संख्या लगभग 300 होती है। और जब वह बच्चा बड़ा होता है तो उसके जो छोट हड्डी होती है छोटे छोटे उस जुड़ करके एक बड़ी हड्डी हो जाती है, तो कुल 300 हड्डी यहाँ पे बच्चे में होती है। उच्च प्राथमिक के स्तर के प्रश्न है कक्षा 6 से लेकर के 8। तो पहला प्रश्न है, अंग्रेजों के किस कानून को काला कानून कहा जाता था? सही उत्तर है रॉलेट एक्ट कानून, ठीक है। तो यह कानून कब लागू किया गया था? तो मार्च 1919 में यह कानून लागू किया गया था, ठीक है। मार्च 1919 में यह कानून लागू किया गया था।
और इसे काला कानून कहा गया था क्योंकि इसमें जितने भी सदस्य हैं वे सभी अंग्रेज ही थे और इसमें किसी भी प्रकार का भारत का हस्तक्षेप नहीं था। पढ़ेंगे इसे भी हम विस्तार से, अब जानते हैं आगे का प्रश्न। सोने की शुद्धता को किसमें परिभाषित किया जाता है? तो कैरेट में परिभाषित करते हैं। जैसे शुद्ध सोना एकदम शुद्ध होगा वो होगा 24 कैरेट का, लेकिन 24 कैरेट के सोने से हम लोग आभूषण नहीं बना सकते हैं, उसके लिए हमें 22 कैरेट चाहिए। तो 22 कैरेट सोने से हम आभूषण बनाते हैं और शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। वर्ल्ड रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? तो 8 मई को मनाया जाता है जी। चौथा प्रश्न है, लुढ़कती हुई गेंद कुछ दूर लुढ़कने के बाद स्वयं रुक जाती है, किस कारण से? तो घर्षण बल से। कुछ बलों को आप याद रखिएगा, जैसे एक बल है गुरुत्वाकर्षण, तो पृथ्वी हर एक चीज को अपनी ओर खींचती है। सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह चक्कर लगा रहे हैं, तो ये गुरुत्वाकर्षण बल के ही कारण होता है। पांचवा प्रश्न है, सौर मंडल की खोज किसने की? तो कॉपरनिकस ने की। यहाँ पे आप सौर मंडल के बारे में जानिए बच्चा, जैसे कि यह सूर्य है, इसके सामने सबसे सामने है बुध, फिर आता है दूसरे नंबर पे शुक्र, तीसरे नंबर पर हमारी पृथ्वी है और चौथे नंबर पे यहाँ पे मंगल है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। इसके बाद आता है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। सबसे दूर कौन सा ग्रह है? तो सबसे दूर है वरुण। सबसे सामने कौन सा है? बुध है। पृथ्वी कितने नंबर पे है? तीसरे नंबर पे है। पृथ्वी को क्या क्या बोला जाता है? तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, लाल ग्रह मंगल को कहा जाता है, जुड़वा बहन शुक्र को कहा जाता है, सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। आप यहाँ पे देख सकते हो चित्र में भाली भांति कि यहाँ पे बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, इसके मध्य में यहाँ पे एक पट्टी सी दिखाई दे रही है, यह है क्षुद्र ग्रह की पट्टी। ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ठोस ग्रह कहलाते हैं और यहाँ से लेकर यहाँ तक गैसीय ग्रह कहलाते हैं। ठीक, चलिए अगला यहाँ पे दे रखा है माध्यमिक स्तर कक्षा 9 से लेकर के 12 तक के विद्यार्थियों के लिए प्रश्न है। पहला प्रश्न कहता है क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हमें क्षेत्रफल के अनुसार बताना है। बिल्कुल सही बच्चा, ग्रीनलैंड है। दूसरा प्रश्न यहाँ पे दे रखा है सबसे अधिक गलनांक वाली धातु कौन सी है? टंगस्टन है। और टंगस्टन आप कहाँ पे पा सकते हो, कहाँ देख सकते हो? तो पहले हमारे घरों में एक बल्ब होता था 100 वाट का, उसके जो फिलामेंट होते थे वो टंगस्टन से बने होते थे। तीसरा प्रश्न है भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, ऐसा किसने कहा था? तो वारेनियस ने कहा था।
चौथा प्रश्न है, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य किस दिन दिखाई देता है? 21 जून को दिखाई देता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और पांचवा यहाँ पे है, झारखंड के किस जिले में राजमहल पहाड़ियाँ स्थित है? साहेबगंज जिले में है राजमहल पहाड़ियाँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चा आपका वीडियो देखने के लिए। आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर किया कीजिए बच्चा, और यदि कल की वीडियो में आप अपना नाम देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे जल्दी से कमेंट कीजिए। थैंक यू बच्चा।